हेलो फ्रेंड्स आज हम बनाएंगे स्टफ मश्रूम मश्रूम बनाने के लिए मश्रूम को धोकर इसकी स्टेम निकाल ले मश्रूम में स्टफिन भरने के लिए इसकी स्टफिन त्यार करेंगे इसमें क्रश पनीर में बारिक कटावा लसन, किश्मिश, धन्या, हरी मिर्च और नमक डाल कर मिक्स कर ले इसमें मैं थोड़ी सी काली मिर्च पाउडर भी डालूंगी अगर आप बच्चों के लिए बना रहे हैं तो आप बिना मिर्च के भी बना सकते हैं तैयार मिक्स्चर को एक-एक मश्रूम में भर ले इसी तरह सारी मिश्रूम को पहले रेडी कर ले गरम पैन में मखण डालकर एक-एक मश्रूम डालें इसमें सारी मिश्रूम डालकर इसके उपर धकन लगाकर कुक करें मश्रूम की बीच-बीच में साइड चेंज करते रहे अब इसके उपर धकन नहीं लगाना दोनों तरफ से ब्राउन होने पर एक प्लेट में निकाल ले इसे आप शाम के स्नैक्स में भी रख सकते हैं इसे अब एक प्लेट में निकाल कर इसको टमेटो सॉस हरी चटनी के साथ सर्व करें और वीडियो देखने के लिए मेरे चैनल को सब्सक्राइब शेयर और कमेंट्स करें प्लेट में निकाल करें लेखने के साथ सुटाइब शेयर और कमेंट्स करेंट्स करेंट्स